दोस्तों मेरी यल बता रहा हूं विश्वास नहीं हो रहा यह सब कुछ मेरी जिन्दगी में हो रहा आज मुझे सपनों जैसा ही लगता मैंने जिन्दगी में कभी इतना बड़ा सोचा नहीं था अगर मेरी मम्मी आज पास में जब मैं बेक को जब याद करता हूँ ना तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं रिजल बता रहा हूँ आप लोग सोच रहोंगे कि यह सब मजाग चल रहा है मजाग नहीं है यह सब कुछ बोट गराविश्टते जूट के आया हूँ मैं मेरी मम्मी को जब जब देखता हूँ आखो मैं आसवा जाते हैं बिल्फुल इस्तित्या कराब थी जब ठेला लगाया करता था इंडेगा दो लोग आया करते थे पुलिस वाले गाई लेके आया करते थे और जब मार के जाया करते थे मेरी मम्मी को जाके बताता था मैं मैं बोलता था मम्मी आथ फिर पुलिस वाले आए फिर परेसान करके चले गए मेरी मम्मी बोलती थी ठीक है बेटा मत लगा ठेला अपने तो कोई दूसरा काम कर ले वो दूसरा कलर का काम कर रहा तू भी उसी के साथ जा मैंने बोला ठीक मैमी मैं ठेला चोड़ूंगा मैं परेसान हो गया जैसे ही घर से पूरे दिन सोचता था यारा ठेला नहीं लगाना पड़ेगा लेकिन फिर मेरी मम्मी सामान तैयार करके रख देती थी और मैं बोलता था ममी तू बोल रहीं कि ठेला नहीं लगाना मेरी मा यह जिवाक बोलती थी खाएंगे चाफिन खाएंगे चाब अगर ठेला नहीं लगे यहां से बात कर रहा हूं यहां से बहुत सारे लोगों को इतना देखने के बाद में मजाग लगता है बहुत सारे लोगों के मापाप यहां बेटे है अगर मेरी माँ एक नोजार का यहां जब पेकिज खरीदना था सर बड़े बड़े सबने दिखा चुके थे और मेरी मम्मी को जाके बोला मैंने का मम्मी एक बार पेकिज खरीदने से मेरी जिन्दिक इस काम में बन सकती है पहले तो पापा ने मना कर दिया बिल्कुल किलियर कटे में मना कर दिया मेरी मम्मी यहां बेटे दोनों रख में किरवे रख के पढ़ोस वड़ी आंटी जी से 2% प्याज बिला के मेरे को इस बिजनस को जोइन कराया और इस बिजनस को जोइन किया और लोगों को बताना चालू किया ये दूनिया ना दूनिया किसी पर रहम नहीं करती है एक गरीब आथमी जब आगे बढ़ता है ना तब यह दुनिया उसको पीचे कहस दिये, बहुत थारे रिस्तदार, बहुत थारे दोस्त, मना किया बहुत अब ऐसा हो नहीं सकता, बहुत यह सब पाल तु काम है, और जाले तुमारी इस्टरी में नहीं लिखा हुआ कि तुम कभी अमीर बन सकते हो, तुम साड़े पटीचर के ओलादो, और तुम बुरे बुरे इंसान के ओलादो, तेरा बाप जैसे ही मरेगा, तुम भी वैसा ही मरेगा, तुम नहास तक कुछ नहीं कर पाए, यह बाते जब लोग बोलते थे थे ना, यहाँ पर लगती दिल, आपर हो एक मोका था कियार, जीवन में कुछ करे, मैं नहीं मत दिलाई और फिजवाज दिलाया, कि मैं आपके साथ हूँ, एक बार अभी तक भी जो तालिया ने बजाई है, उससे कई हजार गुना तालिया उसे इंसान के लिए बजाई है, और मैं से तेंग यू, तेंग यू, अगर वो नहीं होता, तो आज भी कोट के बार ठे सुक्तेव शिंग रावत के लिए, जोड़दार तालियोनी चाहिए, सर के लिए, उसाथ मिने मेर को भिष्वाज दिलाया, और एक की कमिट्मेंट लिया, मैंने बोला, सर में इस काम को करूँगा, मेरा चोटा भाई आज, डेढ़ साल से मेरे साथ इस बिजनस को कर रहा है, गालिया बोलता था मेरे को, के कौन सा काम चोइन कर लिया है तुने, गर में ममी परेजान होरी, पापा गर बेंकार जगड़ा हो रहा है, मेरी चोटी बेनिया बेटी है, मैं जब 20-20 रुपे मांग के ले जाता था, पीचे से चोर चोर बोलती थी मेरे को, के कौन सी कंपनी म मेरे थेले को बंद कर दिया और मेरे थेले को बंद कर दिया तुने मेरे सुखदेव सर बेटे इनको भी पीचे से गाड़या बूला करते थे लेगिन सर ने एक ही बात बोली महेज जी आज तक जिस भी इंसान ने इतियास लिका है एक बात जो उन्होंने मेरे को बोली थी वो बात मेरी यहां पर सीदी लगी थी उन्होंने एक ही बात बोली थी महेज जी चिस चिस पे जग अचा है इतियास उसी ने लिका है पागल था, मैं तो भूका था, मेरको तो कुछ चाहिए थी साले लोग मना करते थे, लगातार इस काम को किया किसी के केड़े से रुखा नहीं, बाप कालिया बोलता था मेरी माँ भी गालिया बोलती थी, मेरा भाई भी गालिया बोलता था हर आदमी को सुनता था, खाना जैसे ही खाता था, मेरी माँ पीचे से बोलती थी, तोड़े अराम के टुकडे, साड़ा गर में एक रूपया नी देता है, मैंने बोला एक बकता हैगा मेरा जरूर, छोड़ूंगा ने इस बिजनेस को, लगातार करता गया, लगातार करता गया लगातार रुका नहीं, आज वोई लड़का, जो लोग बोलता है, जो लोग, जो माबाप या बेटे, जो पच्चों को रोकते, आज उन लोगों के मूँ पे करारा जवाबे, जो ठेला लगाने वाड़ा लड़का, आज इस बिजनेस की ताकत की वज़े से, मेरे खांदाल में, तीन पीडी में, जिस आदमी ने जो नहीं किया, वो मात्र में ने डाई साल में यहां से करके बता दिया, अच्यूमेंट की अगर बात करो, थेंग यो, लोगों को पेशेंस नहीं है, लोग जुड़ते ही पैसा आना चाहिए, शाला एक साल तक एक रूपया निया, मेर पैसा है, लेकिन उसकी नजर में करम करता गया, लगात्तार काम करता गया, और एक साल जैसे ही कंप्लीट हुआ, इसी पैस की, पैसा अगर कमाने की बात करूँ, तो जो लोग बोलते हो कि पैसा आता नहीं है, अरे साल अगर इंसान अपनी पे आ जाये ना, तो क्या नहीं होता, सब कुछ हो सकता, इसी पिजनस की वज़े से, अगर बात करूँ ना, पिछले साथ दिन की इंकम है, मेरी 19,000 रूपय, साथ दिन की इंकम है, 19,000 रूपय, और ब्यावर मे लोग बोलते थे भाईया, ब्यावर के लोग नहीं करने वाले, ना तो इधर मात्रा, ना इधर मात्रा, ब्यावर के लोग, बहुत खराब होते हैं, मैंने बोला, साला मे भी अपनी पे आया हूँ, काम तो करके बताऊंगा, और आज इसी पिजनस की प्यावर में, दंके की पर काम होता है, यसर नो थेक्यू एक साल बाद जब पेसा आना चालू हुआ और वो जो भाई मेरा विरोध करता था जो बोलता था इसा होता नहीं है उसको फिर मेने चेक बताना चालू किया मैने देख आता है तो बोले, यार भाई पैसा तो आता, में भी जुडूँगा फिर इसने करना चालू किया आज इस बिजनस की ताकत की हो जैसे मेरा छोटा भाई लग की गाड़ी चलाता है और उसका बड़ा भाई फ्वूडलर चलाता है ये ताकत है लग की चलाता है मेरा छोटा भाई आज तक लेपटोप साला डर लगता था छोटे भाई को लेपटोप दिलाया खरीदा इसने काम करना चालू किया आज अगर मेरे भाई की पिछले साथ दिन की इंकम बताओ साथ दिन की इंकम है आथ हजार उपे और उसके बड़े भाई की साथ दिन की इंकम पर कि अप्वाइब उननीस अजारों उपए सर बोले मैं एजी कार लेनी है मैंने बोला चर कार में तो पंगा उजाएगा मेरको तो चलाना ही नहीं आता है आस तक कार में कभी बेटा इन्यू बेले कोई दिक्कत नहीं सब चलाना जानते हैं तो बैस सीखो मैंने लर रिएलवाज बता रहा हूँ मेरा बाइफ पता क्या बोलता है अर्नो आज रिएलवाज बता रहा हूँ जो मेरी मम्मी बोलती थी नहाँ हराम के टुकडे तोड़ता है आज वो ही मा सुबे उड़ते ही, आदा किलो भेंस का दूद मंगाती है, बादाम खुदी को उड़ती है, और घोलती है, और पूरा हिलाती है, और जैसे इस तर से उटा, ब्रस करने के बाद जबदस्ती बादाम का दूद पिलाती है. Thank you, yes or no? Yes or no? सितने भी लोग मेरे साथ में आग बिजनस कर रहे, मेरे साथ में जो लोग काम कर रहे, साड़ा अपनी मैया का दूद नी पिया, अगर डिड़त सालमोन लोग को कारों तक नहीं पोचाया तो, कारों तक पोचाया तो. Thank you. Thank you. साला उस समें में पीछे बेटा था, पूरी मुट्टी को कसके पगड़ लियो था, मैंने बोला साला मैंने पिया मैया का दूद पिया नहीं, साला गा डाईस साल तक इस बिजनस को छोड़ूंगा नहीं, और कार तो लाके बताऊंगा, सबा दो साल में कार लाके बताया, और आप सारे लोगों को एक आवान कर रहा हूं, अगर है किसी के जिगर के अंदर जिगरा, और उस जिगरे के अंदर कलेजा, और उस कलेजे में दम, अगर पिया मैया का दूद, तो डाई साल किसी के कैने से इस बिजनस को छोड़ना मत, अगर तेरे घर के अंदर कार ना जाए, तो साला मैश कुमार सामरे अपने बाप की अज सब्सक्त नहींिन सब्सकेस निए यह बिजनेस पागल और् तिलतार लोगों का फर्जी लोग तो तो ओटोमेटिक बाहर हो जाते है इधर से, सच है कि नहीं, दोस्तों, आज इस बिजनस की वज़े से, थेले पर 200 रुपय कमाने के लिए, इतनी मेहनत करते थे, लेकिन इस बिजनस की वज़े से, अगर बात करूं, तो ऐसा कोई महीना नहीं जाता, जिस महीना मेर को 70-75 जार महीने का नहीं आता हो, जिस बिजनस की दागते हैं, और लाष्ट कमिटमेंट करके अपनी बात खतम कर रहा हूं, मेरी मम्मी भी यहां बेठी हुए है, अगर साला दो अक्टूबर 2018, आज से अगले दो साल के अंदर, मेरे खांदान का पहला लड़का हूंगा, मैं अपनी म नहीं आगा दूद नी पिया, तो अजार अठार में चारीश लाग का घर नी बनाया तो, मैं बनाऊंगा चारीश लाग का घर, तेंग्यू, यह बात दावे के साथ इसलिए बोल रहा हूं, क्यों, क्योंकि दोनों भाई, एडी का जोर लगा के काम कर रहे, साला सुबह दू क्योंकि दूमें दार काम करते हैं, जितने जादा लोगों को बताना हो, उतने जादा लोगों को बताते हैं, मेरे भाई को एक ही बात बोली है, मैंने बोला साला तक जब तक हम दोनों भाईयों को मरना नहीं है, जब तक इनको 40 लाग के घर तक नहीं पोचा दें, अपने प बता रहा हूँ इस बिजनस को मेशा दिल से करता हूँ मैं और हमेशा करता रहूंगा बचाब लोग का साथ चाहिए क्यों तो ब्यावर के अंदर एसा कोई चोराया ऐसा कोई गली नहीं बचेगी जहां पर लोग जिंदिका नहीं बनाएगा जाएगे नहीं तो दोस्तों मैं कि यादा समय नहीं लेते हुए सर गोई सटेट पे कोल करना चाहोंगा वापलाव ने सर को तो प्लीज मोस्ट वेलकम सगेल एक और जोड़ताली होनी चाहिए अ थैंक्यों मैशी तरह ना मैशी कर affiliated अ दो आ रहा है कि नहीं आरा कि फूल रहा है कि नहीं खोड़ रहा है क्सादा को offset उबाल मार रहा है सही इस छily दोस्तों आगे की खारवाई करने के लिए आगे की बहुत सारी depends है क buldu करना के लिए मैं और सरको कॉल लगा की क्ला करना चाहूँ खा कि एक बार की बात है मैई जी मेरे पास बैटे थे और मैंने मैई जी को एक बात कही कि मैई जी तुम्हारे जिंद्गी का लक्षे क्या है क्या करना चाहते हो कुछ करना चाहते हो बोले सर मुझे कुछ नहीं करना बस यह की काम करना है मैंने कि क्या मेरी मदर ने बहुत संगर् चाहता हूं मैं चाहता हूं मेरी मदर ने अगर 23-25 साल नरक देखा है तो आने वाले 23-25 साल तक मैं उसी सोरक दिखाना चाहता हूं तो मैं चाहूंगा महीजी के लिए जोड़ता तालिया होनी चीहें बहुत बड़ी आशोचें